चिराग पासवान अपने पार्टी के नेताओं के साथ बैठक कर रहे होते हैं, उसी समय चिराग पासवान के मोबाइल पर फोन बजता है, उनकी फोन की घंटी बजती है और चिराग पासवान जब फोन देखते हैं तो वो चौंक जाते हैं कि दरअसल वो फोन लालू प्रसाद Yadav का था। वो फोन पिक करते हैं, उधर से आवाज़ आती है, कैसे हो चिराग? चिराग पासवान प्रणाम करते हैं, लालू प्रसाद Yadav उन्हें जीते रहो का आशीर्वाद देते हैं और उसके बाद चिराग पासवान कहते हैं, मैं ठीक हूं चाचा जी, आपका स्वास्थ्य कैसा है? उधर से लालू प्रसाद Yadav कहते हैं कि मैं भी ठीक हूं, तुम्हें एक ज़रूरी काम के लिए फ़ोन किया था और जब तुम्हें फुर्सत मिले तब तुम मुझे फ़ोन करना। इस पर चिराग पासवान कहते हैं कि मैं आपके लिए हमेशा फ्री हूं, बताइए क्या कहना है। इस पर लालू प्रसाद Yadav कहते हैं कि चिराग, तुम तेजस्वी के बड़े भाई जैसे हो, मैं तुम्हें बड़े बेटे के समान मानता हूँ, तुम तेजस्वी के साथ आ जाओ, तुम महागठबंधन में शामिल हो जाओ और तुम और तेजस्वी मिलकर Bihar की राजनीति करो, ठीक वैसे ही जैसे हम और रामविलास पासवान मिलकर किया करते थे, और तेजस्वी को मुख्यमंत्री बनाने में तुम सहयोग दो। इसके बाद तेजस्वी सॉरी चिराग पासवान सोच में पड़ जाते हैं और इसके आगे की कहानी क्या हुई और Tejashwi Yadav के लिए चिराग पासवान जो बड़े भाई कहे जाते थे, अब कैसे उनकी राह में सबसे बड़े कांटा बन के उभरे हैं और Tejashwi Yadav को चिराग पासवान ने सीएम ना बनने की क्यों कसम खा ली है और चिराग पासवान सबसे बड़े रोड ब्रेकर बन के कैसे खड़े हो गए हैं, चिराग पासवान कैसे ये बात कह रहे हैं कि अब Bihar के मुख्यमंत्री की कुर्सी जो है वो मेरी है। इन सारी बातों पर हम आगे आपको विस्तार से बताने जा रहे हैं। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं Positive India. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले और जो लोग ऑलरेडी कर चुके हैं उन सभी लोगों को तहे दिल से धन्यवाद। अब आते हैं मुद्दे पे कि दरअसल अब Tejashwi Yadav के लिए सबसे बड़ा खतरा चिराग पासवान बन गए हैं। वही चिराग पासवान जिनको Tejashwi Yadav अपना बड़ा भाई कहते हैं और चिराग पासवान जिस Tejashwi Yadav को अपना छोटा भाई कहते हैं, लालू प्रसाद Yadav को चाचा जी कहते हैं और पिता से ज़्यादा सम्मान देते हैं, आखिर वो सबसे बड़ा रोड ब्रेकर कैसे बन गया? तो आपको बताते हैं कि चिराग पासवान के पास जब लालू प्रसाद Yadav का फ़ोन जाता है और चिराग पासवान काफ़ी सोच विचार के बाद जब कहते हैं कि आप Nitish Kumar के साथ हैं, आपने महागठबंधन में Nitish Kumar को शामिल कर लिया है, जो कि मेरे सबसे बड़े दुश्मन हैं और दुनिया जानती है कि चिराग पासवान और Nitish Kumar के बीच छत्तीस का आंकड़ा है। वहीं आपको बताते चले कि इसके बाद लालू प्रसाद Yadav की तरफ से जवाब दिया जाता है कि राजनीति में ना तो कोई दोस्त होता है और ना ही दुश्मन होता है, बल्कि समय के अनुसार चलना पड़ता है। इस पर चिराग पासवान साफ-साफ मना कर देते हैं और लालू प्रसाद Yadav के सामने हाथ जोड़ लेते हैं और कहते हैं कि ये संभव ही नहीं है कि मैं कहीं भी वहाँ जाऊँ जहाँ पे Nitish Kumar हो, और Nitish Kumar ने हमारी पार्टी को बर्बाद किया था, हमारी पार्टी को तोड़ा था और उस Nitish Kumar के साथ हम कभी भी नहीं जा सकते। मैं अपने स्वाभिमान के साथ कभी समझौता नहीं कर सकता। मैं आपकी बहुत इज्जत करता हूं, पर माफ़ कीजिए मैं आपकी ये बात नहीं मान सकता। और इसके बाद लालू प्रसाद Yadav पर Tejashwi Yadav काफ़ी भड़के हुए हैं, क्योंकि लालू प्रसाद Yadav ने चिराग पासवान को मीडिया के सामने में बहुत बड़ा नेता बता दिया था और आने वाला Bihar का मुख्यमंत्री तक कह दिया था और कह दिया था कि आने वाले समय में चिराग पासवान राजनीति की धुरी होंगे। और इस बात को लेकर Tejashwi Yadav अपने पिता लालू प्रसाद Yadav पे भड़के हुए हैं कि आखिर आपने उस व्यक्ति को तवज्जो क्यों दे दी जो व्यक्ति हमारी राह में ही रोड़ा बनने के फिराक में है और रोड़ा बन रहा है। आपको बताते चले कि अब चिराग पासवान विधिवत रूप से Nda में शामिल हो गए हैं और आने वाले समय में चिराग पासवान ने जो घोषणा कर दी है उसे सुनकर भी आप हैरान रह जाएंगे कि चिराग पासवान ने कहा है कि Bihar में अगला मुख्यमंत्री BJP का होगा और इसके लिए चिराग पासवान को जो भी करना पड़ेगा वो हर कीमत चुकाने के लिए तैयार है और BJP का मुख्यमंत्री बना करके ही दम लेंगे, यानी कि वो किंग मेकर की भूमिका में रहेंगे। वहीं चिराग पासवान का भी मन Bihar का मुख्यमंत्री बनने की है, वो भी सपना देख रहे हैं, लेकिन वो कुर्सी जिस पर Tejashwi Yadav की नज़र है और आगे की भी जो कहानी कि आखिर पप्पू Yadav, कन्हैया कुमार और मुकेश सहनी को Tejashwi Yadav ने कैसे साइडलाइन लगा दिया और ये तीनों नेता भी Tejashwi Yadav के राह में कैसे रोड़ा बन सकते थे, वो भी जरा समझने की कोशिश कीजिए कि जब बार बार पप्पू Yadav मीडिया और प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित कर हाथ जोड़कर गिड़गिड़ाते हैं और कहते हैं कि हमें भी महागठबंधन में शामिल कर लीजिए, क्या हमारी चमचागिरी काम नहीं आएगी, क्योंकि पप्पू Yadav एक तरीके से कांग्रेस की और Tejashwi Yadav की, Nitish Kumar की इन दिनों पिछले छः महीने से चमचागिरी कर रहे हैं ताकि उन्हें भी महागठबंधन में शामिल कर लिया जाए। और जिन नेता की जमानत तक जब्त हो जाती है वो चाहते हैं कि 2024 के लोकसभा चुनाव में उनकी पार्टी से भी कोई व्यक्ति लोकतंत्र के मंदिर कहे जाने वाले संसद तक पहुंचे, 2025 का चुनाव जीतकर Bihar विधानसभा में पहुंचे। और इसके लिए पप्पू Yadav जितना भी तेल लगा लगाना हो सकता है वो लगा रहे थे, लेकिन उनका तेल लगाना अब काम नहीं आया जब उन्हें महागठबंधन की मीटिंग में नहीं बुलाया गया। और इसकी सबसे बड़ी वजह ये बताई जा रही है कि Tejashwi Yadav नहीं चाहते हैं कि पप्पू Yadav को साथ लाया जाए, क्योंकि पप्पू Yadav भी Yadav जाति से आते हैं और Tejashwi Yadav भी Yadav जाति से आते हैं, Yadav का प्रतिनिधित्व करते हैं और वो चाहते हैं कि Yadav की राजनीति अगर Bihar में अगर कोई करे तो सिर्फ और सिर्फ लालू परिवार ही करे। उन्हें पप्पू Yadav से खतरा नज़र आता है, उन्हें कन्हैया कुमार से खतरा नज़र आता है, उन्हें मुकेश सहनी से खतरा नज़र आता है और सबसे बड़ा खतरा उनके लिए चिराग पासवान बन गए हैं, क्योंकि चिराग पासवान हो, मुकेश सहनी हो, कन्हैया कुमार हो, सब युवा नेता है और जो कि चिराग पासवान कहते हैं कि Bihar फर्स्ट, बिहारी फर्स्ट और काफ़ी गंभीर नेता हैं, उनका एक जनाधार है और 6% वोट बैंक के वो मालिक कहे जाते हैं। वही कन्हैया कुमार का भाषण काफ़ी दमदार होता है, वे वाकपटुता में काफ़ी ज़्यादा तेज है और वो अपनी बातों को Tejashwi Yadav से ज़्यादा बढ़िया तरीके से रख पाते हैं। उन्होंने पीएचडी भी किया है। वही मुकेश सहनी से भी Tejashwi Yadav को खतरा नजर आता है, क्योंकि मुकेश सहनी भी युवा नेता है और यही सब वजह है जिसके कारण Tejashwi Yadav ने पप्पू Yadav को भाव नहीं दिया, मुकेश सहनी को भाव तक नहीं दिया गया, उसे इग्नोर करते रहे। वहीं आप देखते होंगे कि Tejashwi Yadav कभी भी चिराग पासवान के मामले में एक शब्द तक नहीं बोलते, मीडिया के सवालों को ऐसे इग्नोर कर देते हैं जैसे गधे के सर से सिंह गायब हो जाया करता है और वो बात को बदल देते हैं, मुद्दे को भटका देते हैं। और ऐसा ही चिराग पासवान भी हमेशा करते हैं कि जब भी उनके सामने में Tejashwi Yadav का नाम लिया जाता है वो Nitish Kumar की तरफ चले जाते हैं, Nitish Kumar पर भरसक अपना भड़ास निकालते हैं, लेकिन Tejashwi Yadav पर वो भी कुछ नहीं बोलते हैं। और ये एक तेज नेता की निशानी कही जाती है कि आपका जो विरोधी है आप उसका नाम तक नहीं लीजिए, ताकि अगर आप उसे उसका नाम अगर लेते हैं तो वो आपके कंपटीशन में खड़ा हो जाता है। और इसकी सबसे बड़ी बानगी नरेंद्र मोदी है, जो कि अरविंद केजरीवाल का और अपने दुश्मन का कभी भी अपने मुंह से नाम नहीं लेते हैं, बल्कि इनडायरेक्ट रूप से उस पर हमला करते हैं। और मोदी से ये सीख कन्हैया कुमार ने भी ली है, चिराग पासवान ने भी ली है और Tejashwi Yadav तो साफ-साफ कहते हैं कि हमने मोदी जी से बहुत कुछ सीखा है। और लगता है कि Tejashwi Yadav भी अब राजनीति में जम चुके हैं और उन्हें भी राजनीति की अच्छी समझ हो चुकी है। और यही सब कारण है जिस वजह से जो चिराग पासवान उन्हें कभी बड़े भाई के रूप में नजर आते थे, अब सबसे बड़े दुश्मन के रूप में नजर आ रहे हैं, क्योंकि Nda के साथ चिराग पासवान चले गए, लालू प्रसाद Yadav की उन्होंने बात नहीं मानी और लालू प्रसाद Yadav की बात काटने के कारण और लालू प्रसाद Yadav ने उन्हें Bihar का एक बड़ा नेता तक बता दिया था, जिससे Tejashwi Yadav को अपने सीएम की कुर्सी पर खतरा महसूस हो रहा है। इन सारे मुद्दों पर आपकी क्या राय है, आप क्या सोचते हैं? अपना प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर दें। जुड़े रहें हमारे साथ। आपको क्या लगता है कि Bihar का अगला मुख्यमंत्री कौन बनेगा? क्योंकि मनीष कश्यप की भी काफ़ी चर्चा हो रही है। मनीष कश्यप के भी समर्थक उसको सीएम के पद पर देखना चाहते हैं, मुख्यमंत्री की कुर्सी पर देखना चाहते हैं। आपकी जो भी राय है, आप किसको सीएम के रूप में देखना चाहते हैं, अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर दें। जुड़े रहें हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत, जय जय Bihar.